दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Welcome to MAHESH ACADEMY YouTube channel. यहाँ पर हम आपका केंद्रीय विद्यालय संगठन पीआरटी के सिलेबस को लेकर के बात करें तो आपका जो बाल मनोविज्ञान है, जिसे हम लोग एक तरीके से क्या नाम दे देते हैं, perspective on education and leadership, उसी के आपके सिलेबस को हम यहाँ पर कंप्लीट करवा रहे हैं। ये हमारा तीसरा लेक्चर है। यहाँ पर कुछ भी अच्छा लगे तो लाइक और शेयर आप ज़रूर कर दीजिएगा। बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आज का जो हमारा प्रकरण है वो है कि फॉर्म ऑफ डेवलपमेंट, यानी कि जो विकास का स्वरूप होता है वो हमें कैसे देखने को मिलता है। विकास के स्वरूप की अगर हम बात करें तो पहले पॉइंट में इन्होंने आकार और भार के बारे में बात की है, यानी कि अगर मैं साइज़ को लेकर के बात करूँ और वेट को लेकर के, ये कहते हैं अभिवृद्धि के समय बालक के आकार और भार में परिवर्तन दृष्टिगत होता है, मतलब हमें दिखाई देता है। अभिवृद्धि वृद्धि को कहीं ना कहीं इन्होंने जोड़ा हुआ है, क्योंकि जो वृद्धि होती है वो हमारी क्या होती है, जिसे हम मेज़र कर सकते हैं, जो मेजरेबल होती है। ऐसे में जैसे हम अगर बात करें आकार को लेकर के, हम भार को लेकर के बात करें तो वो मेज़रमेंट उसका हो सकता है। ये चीज़ याद रखिएगा, मतलब परिमाणात्मक होता है आपका, क्वांटिटेटिव होता है, ठीक है। जैसे जैसे बालक बढ़ता है उसके शरीर के भार में, उसके कद में, व्यास में जो है वो वृद्धि हमें देखने को मिलती है। आपसे कहते हैं कि आंतरिक अवयवों में अगर मैं बात करूँ, हृदय की बात है, फेफड़ा है, आंतें हो गई, उदर की बात हो गई, आदि की अभिवृद्धि भी होती है, मतलब उनमें भी हमें कहीं ना कहीं ग्रोथ जो है वो देखने को मिलती है। आपसे कहते हैं कि इसी प्रकार जो है वो मानसिक विकास भी होता है। मानसिक विकास मतलब आप यूँ समझिए कि यहाँ पर आपसे गुणात्मक विकास को लेकर के बात की, की गई है, या फिर जो क्वालिटेटिव जो भी आपके चेंजेस होते हैं उनकी बात की गई है, क्योंकि डेवलपमेंट क्या होता है, आपकी क्वालिटी वाली चीज़ों से जो है वो मेल खाता है। आगे आपसे आनुपातिक परिवर्तन की बात की है, आखिर इसका क्या मतलब है? कहते हैं विकास की प्रक्रिया के मध्य बालक के शारीरिक विकास में आनुपातिक परिवर्तन होता है, यानी कि कुछ रेशियो प्रकार का, रेशनल प्रकार के चेंज क्या मतलब है। इसी आधार पर बालक जो है वो लघु प्रौढ़ के रूप में स्वीकार नहीं किया जा सकता, क्या मतलब है इसका, ये भी जानते हैं अभी धीरे धीरे। प्रौढ़ व्यक्ति के शरीर के अनुपात में इसकी वृद्धि होती है। देखिए बालक के विकास में भी आनुपातिक परिवर्तन होता है, रुचि है, योग्यता है, क्षमता है, क्रियाशीलता है, इसमें आनुपातिक परिवर्तन एक रेशियो के हिसाब से हमें चेंजेस देखने को मिलता है। आप समझ रहे हैं, जैसे एक बालक को किसी दूसरे बालक से अगर हम कंपेयर करें, कोई भी बालक है, वेट को लेकर के बात कर लें तो इसका 20 है, इसका 25 है, तो यहाँ पर एक अनुपात लगा करके 25 हमने कर दिया, तो इसी को इन्होंने एक तरीके से आनुपातिक परिवर्तन या चेंज में इन्होंने शामिल कर दिया है। आप कोई भी और इसके अलावा जो है एग्जाम्पल ले सकते हैं। पुरानी रूपरेखा में परिवर्तन, आखिर ये यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं, ये कहते हैं कि जो शारीरिक रूपरेखा होती है उसमें भी चेंज होता है। जैसे यहाँ पर इन्होंने बोला हुआ है दांत है, छाती की अगर हम ऐसे में बात करें, इसमें आदि में थाइमस और पीनियल ग्रंथियों के कारण जो है हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं। अगर हम चिंतन की बात करते हैं, अगर हम गतिशीलता की बात करें, रेंगना हो गया, घुटनों के बल चलना हो गया, स्वाद है, यहाँ पर इन्होंने बोला हुआ घ्राणेंद्रियों की बात की है, इन सभी में हमें परिवर्तन या चेंज जो है वो देखने को मिलेंगे। आपसे फिर कहते हैं नवीन रूपरेखा, एक पुरानी रूपरेखा की बात की, अब नवीन रूपरेखा में क्या कुछ चीज़ें ये बताना चाह रहे हैं। ये कहते हैं कि विकास प्रक्रिया जहाँ पर अगर प्रक्रिया के मध्य जहाँ पुरानी रूपरेखा समाप्त होती है वहीं पर बालक का एक नवीन रूपरेखा, सीधी सी बात है पुरानी चीज़ें खत्म होंगी, नहीं आएंगी। तो ये क्या कहते हैं कि मानसिक स्वरूप जो है वो नवीन रूप में उभरने लगते हैं। दांत का निकलना, यौन विशेषताओं का उभरना। अब देखिएगा पुरानी और नवीन रूपरेखा दोनों में कौन कौन सी बातें इन्होंने बताई हैं, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला यहाँ पर, दांत निकलना, यौन विशेषताओं का उभरना। अगर मैं बात करूँ, खासकर जब मैं एडोलेसेंस किशोर अवस्था की बात करते हैं, यहाँ पर विकास की विशेषताओं के संदर्भ में हैविंग हर्ट क्या कहते हैं कि जब हमारा शरीर जो है परिपक्व हो जाता है, मैच्योर हो जाता है और व्यक्ति किसी भी कार्य को करने के लिए तैयार रहता है, समाज को उसकी आवश्यकता होती है, ऐसे समय विकास प्रक्रिया में व्यक्ति नवीन ज्ञान और कौशल को सीखता है। तो आपने नवीन रूपरेखा का क्या मतलब होता है, उम्मीद करते हैं यहाँ से ये बात जो है वो आपको क्लियर हो गई होगी। यहाँ से हम आगे चलते हैं। विकास की घोषणा की एक बात की हुई है, एक पॉइंट इन्होंने मेंशन किया है पांचवें पॉइंट में, विकास की गति क्या है, इसका स्वरूप क्या होता है, इन सब की घोषणा करना ऐसे में इन्होंने बोला कि संभव है। अच्छा जी, स्वरूप कैसा है, गति कैसा है। बालक की कलाई के एक्सरे चित्र के द्वारा उसके भावी आकार की घोषणा की जा सकती है। जरा समझिएगा, बहुत बढ़िया सा एग्जाम्पल यहाँ पर इन्होंने दिया है कि उसकी कलाई के अगर हम एक्सरे चित्र को लेकर के बात करें तो उसका आकार जो है भविष्य में कैसा होगा, वही भावी आकार लिखा हुआ है। तो कैसा होगा ये चीज़ हम यहाँ से घोषणा कर सकते हैं। बालक के विकास की गति से उसी के आधार पर भावी आयोजना जो है वो की जा सकती है। अब उसका डेवलपमेंट कैसे हो रहा है आप बता देते हो ना कि जो पूत के पाँव पालने में दिखने लगते हैं और बहुत सारी चीज़ें आपने सुनी होंगी। आपने ये भी सुना होगा ऐसे में कि उसका रुख, उसकी रुचि जिधर की तरफ होती है, आप कहते हो कि अगर वो थोड़ा सा कुछ प्लेन हवाई जहाज़ ये वो तो आप कहते हो पायलट बनेगा, और इंजीनियरिंग की तरफ है कुछ थोड़ा सा इधर उधर बना रहा है, बिगाड़ रहा है, तो वो बोलोगे इंजीनियर बनेगा। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आपको पहले से ही चीज़ें दिख जाती हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये पूर्णतः आपका जो है ये सही नहीं है। ये चीज़ यहाँ से क्लियर करिएगा कि ये बात आपकी पूर्णतः जो है वो सही नहीं है किसी भी उसमें, क्योंकि हम आपको बता दें परिस्थितियाँ वातावरण में आकर के बहुत सारे चेंजेस, परिवर्तन जो है वो देखने को मिलते हैं। आगे यहाँ पर चलते हैं, हम आपको बता दें यहाँ पर ये छठे पॉइंट में कह रहे हैं विकास का निश्चित प्रतिमान। विकास जिस भी स्वरूप में होता है उसका निश्चित प्रारूप होता है। देखने में हमें वो भले ही अव्यवस्थित लगता हो, परंतु एक उसका निश्चित क्रम जो है वो हमें देखने को मिलेगा। एक निश्चित क्रम की जो है कहीं ना कहीं इन्होंने जो है यहाँ पर बात की हुई है। और <clears throat> हम आगे बात करें अगर यहाँ पर कि एक निश्चित क्रम में, अच्छा गैसल महोदय ने इसे प्रकृति का नियम माना है। ये क्या बोलते हैं, इसे प्रकृति के नियम के रूप में ये इसे डिफाइन करते हैं। सातवें पॉइंट में कहते हैं विकास में विशिष्टता पाई जाती है। कुछ स्पेशल चीज़ें होती हैं तो विकास के प्रत्येक अवस्था में कुछ संकुलों का विकास होता है। फील्डमैन के अनुसार मानव जीवन अनेक अवस्थाओं से गुजरता है। मानव जीवन जो है वो गर्भीय अवस्था से किसी भी अवस्था से कम नहीं है, अवस्था में किसी भी अवस्था से कम नहीं है। प्रत्येक अवस्था में प्रभावशाली विशेषताएं उभरती हैं।
सॉरी उनमें विशिष्टताएं होती हैं। मतलब क्या हुआ इसका, आप गर्भाधान से, आप कॉन्सेप्शन स्टेज से देखिएगा, कॉन्सेप्शन की बात की जाए, बच्चा, बच्चे के पैदा होने को लेकर के बात करें, इन्फेंसी स्टेज जो आप शैशवावस्था बोलते हो, बाल्यावस्था की बात की जाए, चाइल्डहुड की एडोलिसेंस की बात करें, किशोरावस्था की, हम वयस्कावस्था की बात करें या प्रौढ़-, प्रौढ़ावस्था की, हर एक अवस्था में आपको कुछ ना कुछ विशिष्टता जो है वो देखने को मिलेगी। यहाँ पर विकास के कुछ विशेषताओं को इन्होंने संक्षेप में बताया हुआ है कि विकास का एक निश्चित स्वरूप होता है। सवाल यहीं से बनते हैं, क्या इसका एक जो फॉर्म है वो डेफिनिट होता है? यस। विकास जो है वो प्रकृति के द्वारा जो है क्रम से होता है, उसका जो निर्धारण है वो एक सीक्वेंशियल होता है, सामान्य से विशिष्ट की तरफ चलेगा, हमारा एक सतत प्रक्रिया है। Development is a continuous process. विकास की दर में भिन्नता पाई जाती है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं तो उसमें दर में भी भिन्नता हमें देखने को मिलेगी। आगे क्या कहते हैं कि शरीर के विभिन्न भागों का विकास भिन्न भिन्न रूपों में होता है, ये बात इन्होंने की, की हुई है। अधिकांश संकुल पारस्परिक जो है रूप से संबंधित होते हैं। आप विकास के जितने भी आयामों को लेकर के बात करेंगे वो एक दूसरे से रिलेट कहीं ना कहीं होंगे ज़रूर। आप हाथ उठाते हो, आप हाथ चलाते हो, आप कुछ भी सोचते हो, आपका दिमाग जो है कहीं ना कहीं वहाँ से संचालित हो रहा है, तो जुड़ी हुई हैं, आप यूँ कहें कि अंतः संबंधित हैं एक दूसरे से। विकास की भावी घोषणा संभव है, बिल्कुल सही है। अभी अभी मैंने जैसा कि आपको एक एग्जाम्पल दिया था कलाई वाला, विकास की प्रत्येक अवस्था की अपनी विशेषताएं होती हैं। अलग-अलग अवस्थाओं की बात करें तो अलग-अलग उनकी क्वालि-, क्वालिटीज़ जो है वो हमें देखने को मिलेंगी। हम जिन व्यवहारों को विकास की प्रक्रिया के दौरान असामान्य समझते हैं, देखिए वह सामान्य होते हैं, ये बात भी इन्होंने यहाँ पर बताई है। प्रत्येक व्यक्ति विकास की प्रक्रिया से होकर के गुजरता है। विकास सभी का होता है, किसी का हो सकता है नेगेटिव तरीके से हो और किसी का पॉजिटिव तरीके से। कुछ प्रभावित करने वाले यहाँ पर कारक हैं, उनके बारे में भी जान लेते हैं। तो प्रभावित करने वाले कारकों में स्वामी विवेकानंद जी का एक यहाँ पर स्टेटमेंट लिखा हुआ है, जिसे आप बहुत अच्छी तरीके से पढ़ पा रहे होंगे। यहाँ पे कहते हैं, नैतिक बनो, वीर बनो, संपूर्ण हृदय वाले नैतिक और विकट परिस्थितियों से जूझने वाले मनुष्य बनो। तो बहुत सारी बातें इन्होंने यहाँ पर की हुई हैं। तो इनकी इस जो एक परिभाषा इन्होंने दी है इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। हम सीधे बात करेंगे कि आखिर जो हमारा डेवलपमेंट है उसको कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करें अगर इंटेलिजेंस की, अगर हम बुद्धि की बात करते हैं, कहते हैं बालक के विकास पर अधिक और महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। ये बात तो आप जानते हो कि बालक अगर बुद्धिमान है तो कोई भी चीज़ सीखने में वो तत्परता दिखाएगा, कोई भी चीज़ है उसे ग्रहण करने में वो तत्परता, रेडीनेस दिखाएगा कि वो उसे सीखना चाहता है, और अगर वो सीखेगा तो उसका विकास होगा, उसमें परिपक्वता आएगी। यही सारी बातें इसमें इन्होंने बताई हुई हैं। वहीं अगर विपरीत मंद बुद्धि बालकों के शारीरिक विकास को, मानसिक विकास को लेकर के बात करें, उनके नैतिक विकास को, भाषाई विकास को लेकर के बात करें, तो जो बुद्धिमान व्यक्ति है उसके मुकाबले कहीं ना कहीं वो कम होगा। ठीक है, यहाँ पर टर्मन ने बालक के पहली बार चलने और काम करने की अवस्था का अध्ययन किया। जब हम टर्मन की बात करते हैं तो देखिएगा, तेरहवें मास में चलने वाले प्रखर बुद्धि, चौदहवें मास में चलने वाले सामान्य, बारहवें मास में चलने वाले मंद बुद्धि बोला है और तेईसवें मास में चलने वाले मूढ़ बालक जो है वो पाए गए। तो तेरहवें मास की अगर हम बात करें तो वो आपका इन्होंने बोला कि वो प्रखर बुद्धि वाले होते हैं, आप समझ रहे हैं इस चीज़ को। तो टर्मन ने किन्हीं पर प्रयोग करके एक निष्कर्ष निकाला। इसी प्रकार बोलने के क्रम में अगर मैं बात करूं तो ग्यारह है, सोलह है, चौंतीस है, इक्यावन मास में बोलने वाले बालक क्रमशः किस किस क्रम में आते हैं। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपने देखा कि बुद्धि जो है वो किस प्रकार से प्रभावित करती है अगर हम विकास की बात करें। यौन को लेकर के बात करते हैं अगर यहाँ पे, तो यौन जो है वो बालक के विकास में महत्वपूर्ण योगदान देता है। देखिए इन्होंने कहा जन्म के समय लड़के और लड़कियों के आकार जो है आकार में जो है वो बड़े होते हैं। जन्म के समय जो लड़के हैं वो लड़कियों के मुकाबले बड़े होते हैं, किंतु लड़कियों की जो ग्रोथ है वो बहुत तीव्र होती है। आप कभी, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है कि ताड़ के पेड़ की तरीके से लड़कियां बढ़ती हैं, है ना। एक कोई कवि, एक लेखक था, उसने अपने रचना में ये बात का जिक्र किया था, अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा, ठीक है। तो उसमें उन्होंने इसी चीज़ का, शायद प्रताप नारायण मिश्र जी हैं या कोई आचार्य रामचंद्र शुक्ल, कोई इन्हीं में से होगा। तो आपसे फिर कहते हैं यौन परिपक्वता लड़कियों में शीघ्र आती है, वह अपना पूर्ण आकार लड़कों की अपेक्षा शीघ्र ग्रहण कर लेती हैं। मतलब कहने का ये है, जैसे मैं एक एग्जांपल आपको दे दूं कि हमारे गांव साइड में अगर मैं बात करूं, जहां तक मेरे संज्ञान में है आज के तीन चार साल पहले, और अभी भी ये चीज़ें हैं कि बारह तेरह साल में कहीं ना कहीं लड़कियों की शादी हो गई, ठीक है। और ऐसे में बारह तेरह साल की अगर मैं बात करूं तो उसमें वो गर्भाधान भी धारण किए हुए हैं। यही चीज़ यौन परिपक्वता की कहीं ना कहीं यहाँ पर इन्होंने बात की है, जो शीघ्रता से देखने को मिलती है। आपसे कहते हैं कि लड़कों का मानसिक विकास लड़कियों की अपेक्षा जो है वो देर से होता है। देखिएगा, लड़कों का मानसिक विकास यानी कि जो लड़कों की अगर मेंटल डेवलपमेंट की बात करें तो लड़कियों से वो पीछे ही होते हैं, ठीक है। आपसे क्या कहते हैं यहाँ पर, ग्रंथियों का स्राव। अगर हम यहाँ पर बात करें जो भी आपकी ग्रंथियां हैं, अगर उनके स्रावण एक्सक्रीशन को लेकर के बात की जाए तो ये कहते हैं कि बालक के विकास पर ग्रंथियों के अंतःस्राव का प्रभाव पड़ता है पड़ता है। ये प्रभाव जन्म पूर्व पूर्व और जन्म पश्चात दोनों ही दशाओं में हमें देखने को मिलेगा। उदाहरणार्थ इन्होंने बोला है गले में अगर थायराइड ग्रंथि की बात करें तो थायराइड ग्रंथियों द्वारा रक्त में कैल्शियम का परिभ्रमण होता है, इसके दोष से मांसपेशियों में अत्यधिक संवेदनशीलता आती है। आगे कहते हैं मानसिक और शारीरिक वृद्धि के लिए थायरॉक्सिन जो कि थायराइड ग्रंथियों से निकलता है ये ज़रूरी होता है। इसकी कमी से बालक मूढ़ बुद्धि हो जाता है। इसी प्रकार छाती में स्थित जो थाइमस ग्रंथि है, मस्तिष्क के आकार में जो पीनियल ग्रंथि है, से होने वाले स्राव जो है वो यौन विकास करते हैं। तो आपने ये चीज़ यहाँ से क्लियर हो गई। इसमें दोष आने पर बालक में यौन परिपक्वता शीघ्र जो है वो आ जाती है। आपसे यहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से एक चित्रात्मक प्रस्तुतिकरण दिया हुआ है कि पीनियल ग्लैंड कहाँ पे होगी, पिट्यूटरी ग्लैंड आपकी हाइपोथैलेमस करके बोलते हैं इसे, ठीक है, आप यहाँ देख पा रहे होंगे। थायराइड है, पैराथायराइड ग्लैंड को लेकर के बात करें यहाँ पर, ठीक है, अलग अलग ग्रंथियों को लेकर के इन्होंने यहाँ पर जो है जिक्र किया हुआ है कि किन की ग्रंथि जो है कैसे कैसे कहाँ पर देखने को मिलेगी। जो चीज़ यहाँ पर कट गया है ना इस साइड में, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा अच्छी तरीके से, ठीक है।
तो ये चीज़ अगर मैं बात करूँ बालक और बालिकाओं दोनों में ही यहाँ पर इन्होंने इस चीज़ का जो है वो जिक्र किया हुआ है। पीनल ग्लैंड को लेकर के बात की हुई है, यहाँ पर ओवरी में क्या कुछ है, एड्रीनल ग्लैंड की बात की है, पैनक्रियाज की बात की है, ठीक है। चलिए फिर बात कर लेते हैं पोषण की, न्यूट्रिशन। आप भी जानते हो कि पोषण हमारे विकास में किस तरीके से हेल्पफुल होता है। अगर हमें बराबर से संतुलित आहार नहीं मिलता है तो हम कहीं ना कहीं रोग से ग्रसित हो जाते हैं, प्रभावित होते हैं। ये कहते हैं विटामिन है, प्रोटीन है, वसा है, कार्बोहाइड्रेट, लवण, चीनी आदि में ऐसे तत्व हैं जो शरीर तथा मस्तिष्क दोनों के संतुलन, संतुलित विकास में योगदान देते हैं। इन सारी चीज़ों के बारे में ईवीएस का लेक्चर पूरा का पूरा तेरह से चौदह क्लासेस में हमने पूरा ईवीएस केवीएस का पढ़ाया हुआ है। प्लेलिस्ट आप देखिएगा, सब कुछ मैंने उसमें बताया हुआ है कि ये सब सारी चीज़ें क्या होती हैं और किस तरीके से जो पोषण है उनमें कौन-कौन से स्तर होते हैं, क्या कुछ उसका रिजल्ट निकल करके आता है। आप उस लेक्चर को ज़रूर देखिएगा, आप उस प्लेलिस्ट को ज़रूर देखिएगा। फिर बात आती है शुद्ध वायु और प्रकाश। आपसे कहते हैं जीवन के आरंभिक दिनों में बालक को शुद्ध वायु और प्रकाश की नितांत ज़रूरत होती है, हड्डियां मजबूत करनी होती हैं। जब हम बात करते हैं फिर सूर्य के प्रकाश से विटामिन डी मिलता है, तो ये चीज़ आप कहते हो ना कि थोड़ा सा धूप दिखाने की ज़रूरत है, छोटा बच्चा है। बिल्कुल। रोग और चोट की बात की हुई है। आपसे कहते हैं कि चोट लगने से उसका मानसिक विकास जो है वो अवरुद्ध हो जाता है। यदि माता गर्भकाल में धूम्रपान या औषधि के रूप में अगर टॉक्सिन का सेवन कर रही है तो जो गर्भ है उस पर भी या उसमें जो बालक है उस पर भी इसका प्रभाव ज़रूर पड़ेगा। बालक यदि रोगी हो तो उसके भावी विकास पर दूषित प्रभाव पड़ना जो है वो स्वाभाविक है, वह पक्का है कि वो चीज़ होगी ही होगी। प्रजाति की बात की जाए, हरलॉक ने इसकी पुष्टि नहीं की है, किंतु अंग प्रजातीय प्रभाव को बालक के विकास में महत्वपूर्ण मानते हैं। ये कहते हैं भूमध्य सागरीय तट पर रहने वाले बालकों का शारीरिक विकास जो है वो शेष जो यूरोप के बालक हैं उनसे उनकी अपेक्षा शीघ्र होता है। निग्रो बच्चे श्वेत बच्चों की अपेक्षा 80% परिपक्वता शीघ्र प्राप्त कर लेते हैं। अब देखिए जरा, निग्रो बच्चे है ना श्वेत बच्चों की अपेक्षा, ठीक है। संस्कृति की बात कर लें, अगर हम कल्चर की बात कर लें तो डेनिस ने बालकों के विकास पर संस्कृति के प्रभाव का अध्ययन किया। किसके द्वारा किया गया? डेनिस महोदय के द्वारा। उसने अमेरिका के रेड इंडियंस बच्चों तथा शेष सामान्य अमेरिकी बच्चों का अध्ययन किया। परिणाम क्या निकाला कि सांस्कृतिक भिन्नता होते हुए भी रेड इंडियंस बच्चों की सामाजिक और जो गत्यात्मक अनुक्रियाएं होती हैं वो समान रही हैं ऐसे में, ठीक है। आपसे कहते हैं शर्म है, भय है आदि का विकास समान आयु स्तर पर हुआ। उसने 40 श्वेत बच्चों के इतिहास का अध्ययन करके तुलना भी की। किन्होंने? डेनिस महोदय ने। और उन्होंने कुछ इस तरीके से यहाँ पर निष्कर्ष निकाला जो कहीं ना कहीं कल्चर को लेकर के बात करता है। परिवार में स्थान को लेकर के बोला हुआ है, परिवार में उसकी स्थिति क्या है। कहते हैं पहला बालक है, अंतिम बालक है, है तो पहला बहुत ही लाल प्यार से होता है आपका, अंतिम बालक विशेष रूप से वो भी बोले आपसे।
सीखने की जहाँ तक बात है, छोटे बच्चे अपने बड़े भाई बहनों की अपेक्षा शीघ्रता से सीख रहे होते हैं। आपसे यहाँ पर क्या कहते हैं कि लेखक की बड़ी लड़की ने साइकिल चलाना आठ दिन में सीखा और जब साइकिल घर में आ गई तो छोटी लड़की ने एक ही दिन में साइकिल चलाना सीख लिया। तो ये चीज़ क्या हो गया आपका कि छोटे जो बच्चे होते हैं वो अपने बड़े भाई बहनों की अपेक्षा अधिक शीघ्रता से सीखते हैं। ये कहीं ना कहीं एक्सपेरिमेंट करके प्रयोग करने के बाद ही ये चीज़ें जो है यहाँ पर बताई गई। बात आती है यहाँ पर विकास की अध्ययन प्रणाली क्या कुछ है, तो इस अध्ययन प्रणाली के बारे में हम अपने अगले वीडियो में बात करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। बहुत सारी चीज़ें अभी इसमें हैं जिन्हें हमें लेकर के बात करनी है। पूरा सिलेबस हम आपका यहाँ पर कवर करवाएंगे। आपको कुछ अच्छा लगा हो, मेरे लिए कुछ सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।